नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel money of digital news MDN पर। दोस्तों बात करने वाले हैं GTL infrastructure limited stock के बारे में। सो गाइस, इस स्टॉक में एक बार फिर से बड़ी बुरी खबर देखने को नजर आ रही है। दोस्तों गिरावट तो हमें देखने को मिल रही रही थी, पर दोस्तों कुछ पिछले टाइम आउटलुक्स पॉजिटिव जो नज़र आ रही थी उन पर भी दोस्तों आज कुछ जो है नेगेटिव अपडेट आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूं। और इस चीज़ से दोस्तों कहीं ना कहीं जो कंपनी के शेयर होल्डर्स की जो उम्मीद है वो थोड़ी सी कम हो सकती है और प्राइस में गिरावट आगे बरकरार रह सकती है। क्योंकि दोस्तों आज की जो प्राइस रहने वाली है दो रुपये छियासी पैसे की, जो एक काफ़ी अच्छी प्राइस रहने वाली है। साथ ही साथ रिटर्न्स पर अगर चर्चा की जाए तो साढ़े पाँच फीसदी की रिटर्न्स में दोस्तों जो है पाँच पॉइंट तीस फीसदी की जो रिटर्न्स पर नेगेटिव जो वो गिरावट है वो हमें नजर आई है। साथ ही साथ दोस्तों अभी के लिए आज के सेशन में दोस्तों कहीं ना कहीं जो मूवमेंट थे दोस्तों उतार चढ़ाव के वो हमें ज़रूर नजर आए थे। ओपनिंग दो रुपये निन्यानवे पैसे के साथ नजर आई थी। आज के इंट्राडे की टॉप प्राइस नजर आई तीन रुपये के आसपास और लो प्राइस जो नजर आई दो रुपये छियासी पैसे, और उसी प्राइस पर आज मार्केट क्लोज भी हुआ है। अब दोस्तों जिस प्रकार मार्केट के वॉल्यूम अभी के टाइम काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है, डिलीवरी शेयर होल्डर्स काफ़ी अच्छी उठाते हुए नज़र आ रहे हैं, तो वो तो देखने को मिल रहा है। पर दोस्तों अब जो चौंकाने वाली जो अपडेट निकल के आ रही है मार्केट में, अपडेट दोस्तों मैंने आप लोगों को बता दूं कि फिलहाल जो बीएसएनएल से दोस्तों जो प्रोजेक्ट की उम्मीद शेयर होल्डर्स को लग रही थी, तो दोस्तों उस चीज़ में एक नया अपडेट आने की आउटलुक्स नज़र आ रही है कि दोस्तों जो बीएसएनएल है वो अभी इंडिया के अंदर टावर नहीं लगाने वाली। टावर कहीं कहीं लगाएगी पर दोस्तों जो है टोटल इंडिया में टावर नहीं लगाएगी। उसके पीछे का रीज़न क्या होने वाला है, तो दोस्तों रीज़न ये देखने को मिल रहा है कि दोस्तों टावर लगाने में दोस्तों एक वक्त जो है वो थोड़ा ज़्यादा लग सकता है। और अभी दोस्तों जो है स्टार लिंक से दोस्तों नेटवर्क प्रोवाइड करने को लेकर अभी के टाइम आउटलुक्स नजर आ रही है। अब दोस्तों स्टार लिंक से दोस्तों सैटेलाइट से सीधे नेटवर्क प्रोवाइड किया जाएगा, तो इससे इससे कहीं ना कहीं जो है जो इन्वेस्टमेंट है वो एक ही जगह करना होगा दोस्तों, बार बार जो है मल्टीपल सोर्सेज पे इन्वेस्टमेंट कंपनी को करना नहीं होगा। जी ये चीज़ कहीं ना कहीं पॉजिटिव निकल के आई है और उसी के चलते कहीं ना कहीं दोस्तों जो है कंपनी को बीएसएनएल से प्रोजेक्ट मिलने की जो उम्मीद थी वो कहीं ना कहीं लगभग ख़त्म होती हुई नज़र आ रही है। फिलहाल दोस्तों ये चीज़ ऑफिशियल स्टेटमेंट के साथ देखने को मिल रही, पर कई बड़े जो एक्सपर्ट हैं उनकी जो अनुमानित राय नज़र आ रही है वो यही देखने को मिल रही है कि जल्द ही स्टारलिंक सैटेलाइट से दोस्तों बीएसएनएल नेटवर्क को जो है ऑपरेट किया जाने वाला है, उनसे दोस्तों नेटवर्क प्रदान किया जाएगा। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं दोस्तों अभी के टाइम जो है स्टारलिंक सैटेलाइट में दोस्तों जो है एक ही बार इन्वेस्टमेंट करना होगा, उसके बाद दोस्तों जो है लाइफ टाइम जो है आगे चलकर जो मेंटेनेंस की जो कॉस्ट आएगी, ज़्यादातर दोस्तों इस चीज़ों में इस प्रकार के नेटवर्क्स में दोस्तों सैटेलाइट वालों में दोस्तों जो है मेंटेनेंस कॉस्ट काफ़ी कम होती है, जो खर्च है वो काफ़ी कम होता है। जो इन्वेस्टमेंट होता है वो दोस्तों एक ही बार करना होता है, बार बार दोस्तों उस चीज़ को जो है इन्वेस्टमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं होती। कि जैसे कि अब टावर लगाने का प्रोजेक्ट हम मान सकते हैं कि दोस्तों अभी जो है किस, किसी स्थान पर टावर लगाना है। दोस्तों अब वर्तमान में जिस प्रकार देखने को मिल रहा है कि B S N L four G और फाइव जी नेटवर्क को लॉन्च करने के लिए दोस्तों सिम ऑलरेडी लॉन्च कर चुकी है, जारी कर चुकी है। फिलहाल अभी जो टावर्स हैं उन पर दोस्तों अभी के टाइम जो है टेस्टिंग चल रही है। टेस्टिंग लगभग दोस्तों ऑलमोस्ट कंप्लीट हो भी चुकी है लास्ट दोस्तों इस महीने के अंदर।
तो अब आने वाले टाइम में दोस्तों जिस प्रकार देखने को मिल रहा है कि सैटेलाइट से दोस्तों जो है नेटवर्क जो है प्रोवाइड किया जाने वाला है, और अगर ऐसी चीज़ अगर होती है तो दोस्तों फिर GTL Infra को उम्मीद ये छोड़ देनी चाहिए कि कंपनी को दोस्तों जो है आगे बीएसएनएल से प्रोजेक्ट मिल भी पाएगा, क्योंकि ऑलमोस्ट इस स्टॉक पे पहले तेज़ी से गिरावट नजर आ रही है, लॉसेस जो है दिन प्रतिदिन नजर आ रहे हैं, पर गिरावट भी उसी प्रकार बरकरार रहने वाली है। फिलहाल आगे बढ़ने से पहले बता दूँ, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन नोटिफिकेशन और फिर से सेलेक्ट कर लेना। साथ ही साथ दोस्तों अभी के टाइम अगर बात की जाए तो कंपनी की दोस्तों जो वॉल्यूम आज देखने को नजर आई है वो हमें आठ हज़ार पाँच सौ पिचानवे लाख की वॉल्यूम नज़र आई है। वॉल्यूम काफ़ी अच्छी रहेगी दोस्तों आज के इंट्राडे के पर। दोस्तों डिलीवरी काफ़ी कमज़ोर नज़र आ रही है क्योंकि दोस्तों पिचासी करोड़ चौंसठ लाख छियासी हज़ार चार सौ छियालीस शेयर के आज के काउंटर पर कारोबार नजर आया, जिसमें से चौंतीस करोड़ छियासी लाख बावन हज़ार पाँच सौ सड़सठ शेयर दोस्तों होल्डिंग पे रहे हैं, जिसमें से दोस्तों लॉन्ग टर्म मान सकते हैं, मिड टर्म मान सकते हैं या शॉर्ट टर्म, दोस्तों जो भी हो शेयर होल्डर्स का डिसीजन होगा। पर आज के जो सेशन के अंदर जो होल्डिंग लगी है वो चालीस पॉइंट इकहत्तर फीसदी की डिलीवरी रही है। भारतीय बाजारों पर अभी अगर देखा जाए तो दोस्तों काफ़ी अच्छी तेज़ी पे नजर आ रहे हैं, तो इसका मतलब वॉल्यूम में भी काफ़ी बढ़िया रहने वाली रिकवरी है। पर अभी दोस्तों GTL Infra की अगर बात की जाए तो GTL Infra के क्यू वन के रिजल्ट्स खासकर तो क्यू वन के रिजल्ट्स को लेकर अभी तक कोई भी दोस्तों ऑफिशियल स्टेटमेंट देखने को मिला नहीं है। तो कंपनी अब दोस्तों मेरी ओपिनियन के मुताबिक जो रिजल्ट्स है वो काफ़ी जल्द जारी कर सकती है। इस महीने के लास्ट वीक या नेक्स्ट मंथ के फर्स्ट वीक में कंपनी का रिजल्ट हमें नज़र आ सकता है। तो अभी हमें पेशेंस की जो रिक्वायरमेंट थी वो कहीं ना कहीं अब ख़त्म हो चुकी है, क्योंकि अब दोस्तों लॉसेस पे जो लॉसेस है वो हमें कंटिन्यूसली नज़र आने वाले हैं। और लॉसेस दोस्तों अगर इस प्रकार के अगर हमें देखने को मिलते हैं तो रिकवरी यहाँ पे देखा जाए तो लंबे वक्त के बाद ये हो पाएगी। पर दोस्तों लंबे वक्त के बाद भी दोस्तों कंपनी के डिलिस्ट होने के जो खतरा है वो काफ़ी ज़्यादा मंडरा रहा है। उसके पीछे का जो फैक्ट रीजन होने वाला है वो ये देखने को मिल रहा है कि कंपनी के ऊपर दोस्तों अभी कर्ज का जो दबाव है वो काफ़ी हाई नज़र आ रहा है और इसी के चलते कहीं ना कहीं दोस्तों कंपनी में उतार चढ़ाव नज़र आ सकते हैं और गिरावट का सामना करना पड़ सकता है। तो फिलहाल अलर्ट रहने की रिक्वायरमेंट रहने वाली है। फिलहाल आपकी नज़र में इस स्टॉक की और कोई बेसिक जानकारी हो कमेंट सेक्शन में जरूर से बता देना। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, एनालिसिस करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा।